जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह में सबसे पहले बात होगी नेम प्लेट विवाद की, दूसरी खबर बलिया वसूली कांड की, तीसरी खबर सपा नेता की गिरफ्तारी से जुड़ी है और आखिर में बात बीजेपी नेता के Encounter की। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली खबर में बात नेम प्लेट विवाद की। Uttar Pradesh में नेम प्लेट विवाद को लेकर शुरू हुई रार खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। Supreme Court के मना करने के बाद भी यूपी की योगी सरकार अपने फैसले पर अडिग है और यूपी सरकार ने नेम प्लेट विवाद को लेकर Supreme Court में अपना पक्ष रखते हुए एक हलफनामा दाखिल किया, जिसमें सरकार ने बताया कि आखिर क्यों Kanwar Yatra के रास्ते में आने वाले दुकानों पर नाम होना जरूरी है। जहां यूपी सरकार ने Supreme Court में दाखिल अपने जवाब में अपनी दलीलों के समर्थन में कांवड़ मार्ग रूट के कुछ खाने पीने की दुकानों की तस्वीरें पेश की है, जहां राजा राम भोज फैमिली टूरिस्ट ढाबे के नाम से ढाबा चलाने वाले दुकानदार का नाम वसीम है। राजस्थानी खालसा ढाबे के मालिक का नाम फुरकान है। पंडित जी वैष्णो ढाबे के मालिक सनवर राठौर हैं। सरकार का कहना है कि Kanwar Route पर खाने पीने को लेकर गलतफहमी पहले भी झगड़े और तनाव की वजह बनती रही है। ऐसी कोई अप्रिय स्थिति ना बने, नंगे पैर पवित्र जल ले जा रहे करोड़ों कांवड़ियों की धार्मिक भावना गलती से भी आहत ना हो, इसीलिए दुकान के बाहर नाम लिखने के निर्देश जारी किए गए थे। कोर्ट में दाखिल अपने जवाब में योगी सरकार ने कहा कि कानून व्यवस्था के लिए एहतियाती कदम उठाया। अनुच्छेद इकहत्तर के तहत सौहार्द कायम रखने के लिए फैसला लिया गया है, लेकिन इस मामले में Uttar Pradesh की सरकार को एक बार फिर से Supreme Court से राहत नहीं मिली है। देश की शीर्ष अदालत में यूपी सरकार के फैसले के खिलाफ दायर याचिका पर शुक्रवार 26 जुलाई को सुनवाई हुई। इस दौरान अदालत ने यूपी सरकार के नेम प्लेट लगाने के निर्देश पर रोक लगाने का फैसला बरकरार रखा और कहा कि आगामी सुनवाई 5 अगस्त को होगी। Supreme Court ने इस मामले में उत्तराखंड और एमपी सरकार को जवाब दाखिल करने के लिए दो हफ्ते का समय दिया है। उसके बाद याचिकाकर्ता को जवाब देने के लिए एक हफ्ते का समय दिया गया। दरअसल यूपी सरकार ने नेम प्लेट आदेश के खिलाफ दायर याचिका का विरोध किया था और अदालत से याचिकाओं को खारिज करने की अपील की थी। Kanwar Yatra मार्ग में नेम प्लेट लगाने का आदेश सबसे पहले मुजफ्फरनगर से शुरू हुआ था। बाद में योगी सरकार ने ये नियम पूरे प्रदेश में लागू कर दिया, जिसके बाद विपक्षी दलों ने इसका जमकर विरोध किया।
आगे खबरों में बढ़ते हैं। अब Uttar Pradesh के Ballia में ट्रकों से अवैध वसूली के मामले में एडीजी और डीआईजी की संयुक्त कार्रवाई से पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया है। अधिकारियों ने नरही इलाके में रात में छापा मारकर वसूली में लिप्त कई पुलिसकर्मियों और दलालों को मौके से धर दबोचा। इस दौरान कुछ रिश्वतखोर भागने में सफल रहे। इस घटना के बाद CM Yogi ने सख्त एक्शन लिया। दो पुलिसकर्मियों की गिरफ्तारी के बाद जिले के एसपी और एएसपी पर इसकी गाज गिरी और उन्हें पद से हटा दिया गया। इतना ही नहीं, उस इलाके के सीओ को भी सस्पेंड कर दिया गया। साथ ही इस वसूली कांड में शामिल आरोपी पुलिसकर्मियों, सीओ, एसएचओ, चौकी इंचार्ज और अन्य की संपत्ति की विजिलेंस जांच के भी आदेश दिए हैं। दरअसल यूपी बिहार की सीमा पर Ballia के नहरी थाना क्षेत्र के भरोली चौराहे पर बुधवार की रात एडीजी वाराणसी जोन पीयूष और डीआईजी आजमगढ़ जोन वैभव कृष्ण ने छापेमारी की थी। अधिकारी ट्रक पर सवार होकर मौके पर पहुंचे थे और वो मजदूर बनकर बैठे थे। इसी दौरान पुलिस वाले ट्रक चालक से अवैध वसूली करते पकड़े गए। ऐसे में मौके से ही ट्रकों से वसूली करते हुए दो पुलिसकर्मी और 16 दलालों को गिरफ्तार किया गया, जबकि कई सिपाही फरार होने में कामयाब हो गए। वहीं पुलिस सूत्रों की माने तो चेक पोस्ट पर वसूली और उगाही के इनपुट तो कई दिनों से मिल रहे थे। हालांकि चार दिनों तक लगातार रेकी की गई, सब कुछ फाइनल हो गया तो फिर दबिश की कार्रवाई हुई। बताया जा रहा है कि दोनों अधिकारियों ने ये रेड इतनी गोपनीय रखी कि इसकी सूचना एसपी Ballia को भी नहीं थी। वहीं दरोगा थाने में उगाही का हिसाब देख रहे थे। जैसे ही पुलिस कर्मियों को पता चला कि डीआईजी और एडीजी की टीम ने रेड किया है, सभी पुलिस वाले थाने छोड़कर भागने लगे, कोतवाल तक फरार हो गए। कई बिचौलियों को भी पकड़ा गया है। जबरन वसूली करने वाला गिरोह प्रत्येक वाहन यानी कि ट्रक से 500 रुपए वसूला करते थे। अनुमान है कि हर रात करीब हजार ट्रक सीमा पार करते हैं। ऐसे में वसूली की रकम काफी बड़ी हो सकती है। आगे खबर में बात कांग्रेस नेता की गिरफ्तारी की, जहां 2012 से 2017 तक Lucknow की मलिहाबाद सीट से Samajwadi Party के विधायक रहे Indal Rawat को पुलिस ने रियल एस्टेट कंपनी के साथ धोखाधड़ी और करोड़ों की रकम हड़पने के मामले में गिरफ्तार कर लिया है। अब वो कांग्रेस में शामिल हैं। आरोप है कि रियल एस्टेट कंपनी से जिस जमीन का सौदा किया गया वो जमीन Indal Rawat के नाम थी ही नहीं। इसके बाद भी इंदल ने सौदा किया था। आपको बता दें कि Lucknow की गोमती नगर पुलिस ने पांच महीने की जांच के बाद सपा के पूर्व विधायक Indal Rawat को गिरफ्तार किया है। बीते 21 फरवरी 2024 को गोमती नगर थाने में Shri Raj infra housing private limited के एमडी राजेश पांडे की तरफ से एफआईआर दर्ज की गई थी। इस एफआईआर के अनुसार 11 अगस्त 2014 को Indal Rawat ने सदर तहसील के बटहा गांव में एक बीघा पंद्रह बिस्वा जमीन पर छह मंजिला इमारत बनवाने के लिए Raj infra housing private limited के साथ एग्रीमेंट करना था, लेकिन रकम कम होने के चलते जून 2023 में बयालीस लाख आठ हजार आठ सौ बयासी रुपए जमा कर रजिस्टर्ड एग्रीमेंट हुआ। 2014 से 2023 तक रियल एस्टेट कंपनी से इंदल रावत ने दो करोड़ बावन लाख रुपए लिए थे। Raj infra housing private limited ने निर्माण कार्य के लिए जब आवास विकास संपर्क किया तो पता चला कि इंदल रावत की दी गई जमीन उन्नीस सौ इक्यानवे में ही आशियाना सरकारी विकास समिति के नाम पर दर्ज है। ये जमीन इंदल रावत के नाम पर दर्ज ही नहीं है। इस पर रियल एस्टेट कंपनी के मालिक राजेश पांडे ने इंदल रावत से संपर्क किया और जमीन उनके नाम दर्ज नहीं होने की बात बताई तो इंदल ने कहा कि गलती से उनका नाम नहीं चढ़ा है, कुछ दिनों बाद चढ़ जाएगा। मगर उसके बाद जमीन इंदल के नाम पर नहीं दर्ज हुई, जिस पर राजेश पांडे अपनी रकम वापस मांगने लगे तो इंदल रावत गाली गलौज, जान से मारने की धमकी देने लगे और फिर मुकदमे में फंसाने की धमकी भी देने लगे। बाद में गोमती नगर थाने में कोर्ट के आदेश के बाद इंदल के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई, जहां इस मामले में बीते फरवरी 2024 को एफआईआर दर्ज करवाई। साथ ही पुलिस को संबंधित दस्तावेज दिए गए। पांच महीने तक पुलिस ने इसकी जांच की और अब जांच के बाद इंदल रावत को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि इंदल रावत साल 2012 से 2017 तक Lucknow की मलिहाबाद सीट से विधायक रह चुके हैं। बीते 2024 के लोकसभा चुनाव के दौरान ही इंदल Samajwadi Party छोड़कर कांग्रेस में शामिल हुए थे। आखिरी खबर में बात Yogi Raj में बीजेपी नेता के Encounter की। जीरो टॉलरेंस की नीति के तहत योगी सरकार खुद के नेताओं को भी नहीं छोड़ रही है। जहां Uttar Pradesh के गोंडा जिले में सपा नेता ओम प्रकाश सिंह हत्याकांड के मुख्य आरोपी बीजेपी नेता का पुलिस ने Encounter किया। भाजपा सभासद का नाम लल्लन सिंह है और उन पर पहले से पच्चीस हजार का इनाम घोषित है। मंगलवार रात मुखबिर की सूचना पर जब परसपुर पुलिस और एसओजी टीम ने थाने के चरहुआ मोड़ के पास मुख्य आरोपी लल्लन सिंह उर्फ उदयभान सिंह को घेराबंदी कर पकड़ने की कोशिश की तो पुलिस से बचने के लिए लल्लन सिंह ने ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस पर ही फायर करने लगे। पुलिस ने जवाबी कार्रवाई की। गोंडा पुलिस और एसओजी टीम ने लल्लन सिंह को मुठभेड़ के दौरान गोली मार दी। घायल होने के बाद पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। हत्याकांड के आरोपी का गोंडा जिला अस्पताल में इलाज चल रहा है। आरोपी के कब्जे से एक अवैध तमंचा, एक बिना नंबर प्लेट की बाइक और कारतूस बरामद किए गए हैं। आपको बता दें कि सपा नेता हत्याकांड में गोंडा पुलिस पहले ही कार्रवाई करते हुए मुख्य आरोपी उदयभान सिंह उर्फ लल्लन सिंह के दोनों बेटों को गिरफ्तार कर चुकी है। पुलिस ने मामले में दो आरोपियों चंदन सिंह और रोहित को पहले ही गिरफ्तार कर लिया था। वहीं मुख्य आरोपी उदयभान सिंह फरार चल रहा था। वहीं इससे पहले सपा कार्यकर्ता ओम प्रकाश सिंह की हत्या के मामले में स्थानीय पुलिस ने कार्रवाई करते हुए बुलडोजर से आरोपी भाजपा सभासद उदयभान सिंह और उर्फ लल्लन सिंह के मकान की बाउंड्री वॉल को गिरा दिया था। इसके साथ ही आरोपी सभासद का ट्रैक्टर और बाइक भी पुलिस थाने खींच कर ले आई थी। चक्रव्यूह में फिलहाल के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।